नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Mukesh Sahu Classes पर। कंप्यूटर के लिए ये पार्ट 5 है। ऑलरेडी 4 पार्ट बने हुए हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, वहां से जाकर आप उसे भी देख सकते हैं। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। महत्वपूर्ण है, छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती के सभी वर्ग के जो एग्जाम हो रहे हैं उसमें कंप्यूटर के 10 नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं और कंप्यूटर के जो प्रश्न हैं वही वही रिपीट होते हैं, क्योंकि ये बेसिक कंप्यूटर पूछा जाता है इसमें। ठीक है, तो जितना ज़्यादा प्रश्नों का प्रैक्टिस करेंगे उतना ही अच्छा आपके लिए होगा। आपको अगर पता भी है तब भी अगर आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो वो दिमाग में बैठ जाएगा और कोई डाउट नहीं होगा एग्जाम के समय। चलिए, पहला आज के वीडियो का पहला प्रश्न है, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में मुख्य इलेक्ट्रॉनिक घटक है क्या था? प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में मुख्य इलेक्ट्रॉनिक घटक क्या था, ये बताना है। तो प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में मुख्य इलेक्ट्रॉनिक घटक जो था उस समय वो था ऑप्शन सी वाल्व, मतलब निर्वात ट्यूब। ठीक है, ये, ये था प्रथम पीढ़ी के समय। प्रश्न को उल्टा भी पूछ सकता है कि वाल्व या निर्वात ट्यूब का उपयोग किस पीढ़ी में किया जाता था, तो प्रथम पीढ़ी में। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारे सामने, आकार के आधार पर कंप्यूटर के कौन से प्रकार नहीं है? हमें बताना है नहीं, जो नहीं है। Micro computer, mini computer, super mini computer, mainframe computer, optical computer. तो माइक्रो कंप्यूटर होता है, मिनी कंप्यूटर भी होता है, सुपर मिनी कंप्यूटर भी होता है, मेन फ्रेम कंप्यूटर भी होता है, लेकिन ऑप्टिकल कंप्यूटर जैसा कोई प्रकार नहीं होता। यहाँ आकार के आधार पे पूछा गया है, मतलब उसके जो साइज के आधार पर उसे बांटा गया है कंप्यूटर को, उस आधार पर ऑप्टिकल कंप्यूटर जैसा कोई आकार के आधार पर कोई कंप्यूटर नहीं होता। तो ऑप्शन ई सही होगा। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है, अंकीय कंप्यूटर खाली स्थान गणनाएं प्रति सेकंड कर सकता है। खाली स्थान में क्या आएगा? अंकीय कंप्यूटर खाली स्थान गणनाएं प्रति सेकंड कर सकता है। हजारों, करोड़ों, सैकड़ों गणना नहीं कर सकता, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा करोड़ों, करोड़ों। ठीक है, अंकीय कंप्यूटर गणनाएं प्रति सेकंड कर सकता है, करोड़ों गणनाएं प्रति सेकंड कर सकता है। ठीक, अगला प्रश्न देख लेते हैं, सुपर मिनी कंप्यूटर में कितनी संक्रियाएं प्रति सेकंड समाहित होती हैं? 10 लाख, 5 लाख, 3 लाख, 1 लाख, 8 लाख। सुपर मिनी कंप्यूटर में 5 लाख संक्रियाएं प्रति सेकंड समाहित होती हैं, ऑप्शन बी। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं, माइक्रो कंप्यूटर में जो नहीं आते हैं उनका नाम खाली स्थान है। गृह कंप्यूटर, व्यक्तिगत computer, laptop computer, atomic computer, इनमें से कोई नहीं।
जो माइक्रो कंप्यूटर में नहीं माने जाते। तो गृह कंप्यूटर तो माइक्रो कंप्यूटर ही होता है, टीवी के साइज का जो होता है। व्यक्तिगत कंप्यूटर, लैपटॉप, ये सब माइक्रो कंप्यूटर हैं। एटॉमिक कंप्यूटर भी माइक एटॉमिक computer माइक्रो कंप्यूटर में नहीं आता, ठीक है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है। गृह कंप्यूटर मतलब घर में जो उपयोग करते हैं, मतलब डेस्कटॉप, लैपटॉप। व्यक्तिगत कंप्यूटर मतलब भी वही हो गया, अपना पर्सनल कंप्यूटर मतलब लैपटॉप या डेस्कटॉप, और लैपटॉप कंप्यूटर, ये सब माइक्रो कंप्यूटर है। पॉम टॉप भी माइक्रो कंप्यूटर है, माइक्रो कंप्यूटर से भी वो छोटा साइज का है पॉम, पॉम कंप्यूटर। तो ए, बी और सी माइक्रो कंप्यूटर के ही प्रकार हैं, जबकि एटॉमिक कंप्यूटर माइक्रो कंप्यूटर में नहीं आता। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं। सर्वप्रथम पंच कार्ड का प्रयोग किसने किया था? पिछले वीडियो में मैंने बोला था कि मैं पंच कार्ड के बारे में बताऊंगा। तो पंच कार्ड का प्रयोग जो सबसे पहले किसने किया था? Blaise Pascal, Howard Aiken, John Macaulay, Joseph Mary, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर है जोसेफ मेरी। जोसेफ मेरी ने पंच कार्ड का प्रयोग सबसे पहले किया था। ठीक है, तो याद रखना है जोसेफ मेरी। ओके, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला क्या है? निम्नलिखित में से किसे कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है? तो Herman Hollerith, Charles Babbage, Blaise Pascal, Joseph Jacquard, इनमें से कोई नहीं। तो सबको पता है कंप्यूटर का पितामह माना माने जाते हैं चार्ल्स बेबेज। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? Herman Hollerith, Charles Babbage, Blaise Pascal, von Neumann, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर है option D von Neumann, von Neumann. ठीक है, कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान जो है वो वान न्यूमान का है। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं। प्रथम अंकीय कंप्यूटर के ब्लूप्रिंट के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? Herman Hollerith, Charles Babbage, Blaise Pascal, William Burroughs, इनमें से कोई नहीं। तो कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान जो है वो है चार्ल्स बेबेज का। लेकिन यहाँ पे कंप्यूटर का सॉरी सर्वाधिक ये तो हो गया था, सर्वाधिक योगदान तो वान न्यूमान का है। प्रथम अंकी कंप्यूटर के ब्लूप्रिंट के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका था? प्रथम अंकी कंप्यूटर के ब्लूप्रिंट के विकास में, तो इसमें आंसर हो जाएगा चार्ल्स बेबेज। ठीक, प्रथम अंकी कंप्यूटर के ब्लूप्रिंट के विकास में चार्ल्स बेबेज का सबसे ज्यादा योगदान था, लेकिन कंप्यूटर के विकास में पूछा तो वान न्यूमान। ठीक है, प्रथम अंकी कंप्यूटर के ब्लूप्रिंट के विकास में चार्ल्स बेबेज। अगला प्रश्न देखते हैं, सर्वप्रथम आधुनिक कंप्यूटर की खोज कब हुई? 1946 में, 1950 में, 1960 में, 1965 में, इनमें से कोई नहीं।
सही आंसर है 1946। ठीक है, 1947 में देश याद हुआ वो तो याद है, तो एक साल कम कर देना। सर्वप्रथम आधुनिक कंप्यूटर की खोज कब हुई? 1946 ईस्वी। अगला प्रश्न, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप मतलब आईसी चिप का विकास किसने किया था? सीवी रमन ने, रॉबर्ट नायक ने, जे एस किल्बी ने, चार्ल्स बेवेज ने, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर है J S Kilby. J S Kilby ने किया था इंटीग्रेटेड सर्किट चिप मतलब आईसी चिप का विकास। ये, ये बना होता है सिलिकॉन का। ठीक, अगला प्रश्न देख लेते हैं। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप में किसकी परत होती है? तो इंटीग्रेटेड सर्किट चिप में परत होती है सिलिकॉन की। ठीक है, चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? Iron oxide, phosphorus pentoxide, magnesium oxide, sodium peroxide, इनमें से कोई नहीं। चुंबकीय डिस्क पर, चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत लगी होती है? आयरन ऑक्साइड, आयरन ऑक्साइड की परत लगी होती है। ठीक है, अगला प्रश्न क्या है? सर्वाधिक शक्तिशाली कंप्यूटर है super computer, micro computer, super conductor, उपर्युक्त तीनों, इनमें से कोई नहीं। तो जो सुपर कंप्यूटर है वो सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर है। ठीक है, अभी तक सुपर कंप्यूटर जो है वो सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर है। ठीक, अगला प्रश्न देख लेते हैं। डिजिटल पर कार्य करता है गणना, मापन, विद्युत, लॉजिकल, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन ए गणना। ठीक है, डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? गणना। अगला प्रश्न, सुपर कंप्यूटर अन्य कंप्यूटरों से किस संदर्भ में भिन्न होते हैं? ऑप्शन है बहुत अधिक कीमत, वातानुकूलन की समस्या, परिकलन क्षमता एवं बृहत स्मृति भंडार, बहुआयामी प्रयोग, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन सी परिकलन क्षमता एवं बृहत स्मृति भंडार, मतलब प्रोसेसिंग जो कैपेसिटी है और लार्ज स्टोरेज कैपेसिटी, ये इसमें मेन विशेषता होती है सुपर कंप्यूटर की। कम समय में ज़्यादा काम कर सकता है और तेजी से कर सकता है और बहुत अधिक मेमोरी स्टोर करके रख सकता है, इसलिए सुपर कंप्यूटर सुपर कंप्यूटर कहलाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। आधुनिक डिजिटल कंप्यूटर में किस पद्धति का उपयोग किया जाता है? द्विआधारी अंक पद्धति, दशमलव अंक पद्धति, अनुरूपण गणना पद्धति, उपर्युक्त तीनों, इनमें से कोई नहीं।
सभी को पता है द्विआधारी अंक पद्धति, जिसको बाइनरी पद्धति भी कहते हैं, बाइनरी सिस्टम। आधुनिक डिजिटल कंप्यूटर, डिजिटल कंप्यूटर में किस पद्धति का प्रयोग किया जाता है? द्विआधारी अंक पद्धति या बाइनरी डिजिट सिस्टम। तो ऑप्शन ए सही है। अगला प्रश्न, भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था ने किया है? CDAC, IIT Kanpur, BARC, IIT Delhi, इनमें से कोई नहीं। तो जो परम भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा था? परम, ये भी आपको पता चल गया। अब किसने किया था, किस संस्था ने किया था इसका डेवलपमेंट? तो सीडेक। सीडेक कहाँ है? पुणे में। पुणे कहाँ है? महाराष्ट्र में। ठीक है, तो ये आंसर हो गया ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, एकीकृत परिपथ मतलब इंटीग्रेटेड सर्किट के आविष्कार से किस पीढ़ी का जन्म हुआ? घुमा के पूछा है थोड़ा प्रश्न, सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, तृतीय पीढ़ी। कभी-कभी सीधा ऐसे पूछेगा आईसी चिप का प्रयोग किस पीढ़ी में हुआ, तो तृतीय पीढ़ी। तीसरी पीढ़ी में किस चीज का उपयोग किया, ऑप्शन में दिया रहेगा एक एकीकृत परिपथ इंटीग्रेटेड सर्किट, तो वो सही होगा। तो तीसरे पीढ़ी में एकीकृत परिपथ मतलब इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी चिप का प्रयोग हुआ, जिसकी खोज की थी, जिसे इन्वेंट किया था किसने? जे एस किल्बी ने। ठीक, अगला प्रश्न, चौथे पीढ़ी का मुख्य अवयव क्या था? तो ये अक्सर पूछता है कि किस पीढ़ी में किस चीज का उपयोग शुरू हुआ, अक्सर ये पूछा जाता है। ऑप्शन बी, बृहद एकीकृत परिपथ। तीसरे पीढ़ी में इंटीग्रेटेड सर्किट का उपयोग हो गया था, लेकिन चौथे पीढ़ी में उसका एडवांस वर्जन आ गया था, लार्ज इंटीग्रेटेड सर्किट मतलब बृहद एकीकृत परिपथ, वी आई सी जो ऐसा है ना, एल आई सी ऐसा कुछ है, फिर V L I C very large, फिर आई सी था, फिर एल आई सी, फिर वी एल आई सी, ये सब आते गए और अभी भी जारी है। तो आंसर पता है ना, बता दिया मैंने, ऑप्शन बी इसका सही आंसर था। अगला प्रश्न है, एक छोटे सिलिकॉन चिप पर ट्रांजिस्टरों और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के साथ पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को कहते हैं। Work station, CPU, integrated circuit, magnetic disk, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर है इंटीग्रेटेड सर्किट। एक छोटे सिलिकॉन चिप पर ट्रांजिस्टरों और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के साथ पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को कहते हैं इंटीग्रेटेड सर्किट। ठीक है, इंटीग्रेटेड सर्किट यही होता है और ये सिलिकॉन का इसमें परत लगा होता है। अगला प्रश्न है, कौन सा डिवाइस या उपकरण हाथ पकड़ या हैंड हेल्ड ऑपरेटिंग प्रणाली का इस्तेमाल करता है? ऑप्शन है पीडीए, व्यक्तिगत कंप्यूटर, लैपटॉप, मेन फ्रेम, इनमें से कोई नहीं। तो हैंड हेल्ड ऑपरेटिंग सिस्टम प्रणाली का इस्तेमाल जो करता है वो है ऑप्शन ए पीडीए, पीडीए। ठीक, याद रखना है।
पीडीए का पूरा मतलब क्या होता है? पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट, और ये हैंड हेल्ड ऑपरेटिंग प्रणाली पर काम करता है। ठीक है, अगर आपको नहीं भी पता था पीडीए के बारे में, फिर भी आप एलिमिनेट करके आंसर बता सकते थे। व्यक्तिगत कंप्यूटर तो नहीं हो सकता, लैपटॉप भी नहीं हो सकता, मेन फ्रेम भी नहीं हो सकता, हैंड हेल्ड ऑपरेटिंग सिस्टम प्रणाली। ठीक है, क्योंकि वो तो बड़ा होता है साइज में लैपटॉप, और टीवी के साइज का होता है लगभग व्यक्तिगत कंप्यूटर, लैपटॉप भी लगभग उसी साइज का होता है, लेकिन लैपटॉप को हम एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं, बैग में रखकर, अपनी गोद में रखकर उसको चला सकते हैं। मेन फ्रेम तो और भी बड़ा होता है। तो बी, सी और डी तो हो ही नहीं सकता, और तो बी पीडीए इसका ऑटोमेटिक आंसर होता अगर हमारे पास जो एग्जाम होगा उसमें ऑप्शन ई नहीं रहेगा, तो आसानी से हम एलिमिनेट करके ऑप्शंस को आंसर भी निकाल सकते हैं। अगला प्रश्न है, कोई कंप्यूटर एनालॉग डेटा को पहचाने और समझे, इसके लिए पहले इसे इंटरप्रिटेशन के लिए मेन फ्रेम के पास भेजना होगा, सीपीयू के एएलयू द्वारा विश्लेषित किया जाना होगा, डिकोड किया जाना होगा, वायरसों के लिए विश्लेषित किया जाना होगा, डिजिटाइज किया जाना होगा। सही आंसर है डिकोड किया जाना होगा। कोई कंप्यूटर एनालॉग डेटा को पहचाने और समझे, इसके लिए पहले उसे डिकोड किया जाएगा। ठीक है, इनकोडिंग मतलब उसको, उसको एक सुरक्षित कर देना, इनकोडिंग, और इनकोडिंग डेटा को ही डिकोड करके उसे समझा और पहचाना जा सकता है। जब एक स्थान से दूसरे स्थान या एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में, जैसे टेलीफोन के लाइन के द्वारा फैक्स से कोई भेजा गया है संदेश, तो वो सबसे पहले क्या होता है, इनकोड होता है, और रिसीवर के पास डिकोड होता है, फिर वो ओरिजिनल रूप में प्राप्त होता है। इस तरह से डिकोड किया जाना होगा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। उम्मीद करता हूं इन प्रश्नों से आपको कुछ ना कुछ हेल्प मिलेगा। तो आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद आपका।